हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Vivo Y20i के बारे में और आज हम बात करेंगे इसके Contact Settings के बारे में कि कैसे आप लोग अपने फ़ोन में कॉन्टैक्ट को इंपोर्ट करेंगे और एक्सपोर्ट करेंगे। ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। तो सबसे पहले आप लोग कॉन्टैक्ट को ओपन कर लेना यहाँ पे। तो कॉन्टैक्ट को हम ओपन करते हैं। उसके बाद जो लेफ्ट साइड में ऊपर में जो थ्री लाइन मिलती है इसमें क्लिक करेंगे, सेटिंग्स पे जाते हैं इसके। उसके बाद यहाँ पे मिलता है मैनेज कॉन्टैक्ट्स में इंपोर्ट का ऑप्शन और एक्सपोर्ट का ऑप्शन। मैं आप लोगों को इतना आसान तरीका बताऊंगा जो कि आप लोगों को काफ़ी आसान तरीके से समझ आ जाएगा। जैसे कि इंपोर्ट पे हम क्लिक करेंगे, ओके, तो यहाँ पे आता है dot V C F file आता है, सिम कार्ड आता है, ओके, और एक्सपोर्ट में आता है यहाँ पे आप लोग कॉन्टैक्ट का dot V C F file यहाँ पे बन जाता है। तो देखिए यहाँ पे बेसिकली होता क्या है, आ, जो भी आप लोग के फ़ोन में कॉन्टैक्ट हो गए, ठीक है ना, आप लोग उसका contact dot V C F file बना लीजिए, एक डॉक्यूमेंट्स टाइप का होता है वो। उसके बाद आप लोग उसको कहीं पर भी शेयर कर सकते हैं। जैसे आप लोग किसी अन्य फ़ोन में शेयर करते हैं उसको, तो ऑटोमेटिक जितने भी आप लोग के फ़ोन के कॉन्टैक्ट रहेंगे अगले वाले फ़ोन में ऑटोमेटिक चले जाएगा, कोई भी दिक्कत नहीं होगा। वैसे ही किसी दूसरे फ़ोन से आप लोग अपने फ़ोन में करना चाहते हैं तो वैसा ही दूसरे फ़ोन में भी dot V C F file करें और अपने फ़ोन में उस फाइल को ले लीजिए, ऑटोमेटिक कॉन्टैक्ट शो करेगा। मतलब एप्लीकेशंस शेयरिंग वेयरिंग करते रहते हैं ना, उसी टाइप सा उसी टाइप से कॉन्टैक्ट की भी अब आजकल फाइल बन जाती है dot V C F file, जिससे हम आ, ये सब चीज़ें कर सकते हैं। ओके, सो I hope आप लोगों को पता चल गया होगा। अगर कोई भी डाउट रहता है तो आप लोग हम इंस्टाग्राम पे पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.